तो दोस्तों पाबलो पिकासो ने कहा था कि action is the foundational key to the success कार्या ही सफलता की बुनियाद होती है तो अगर आपको सफलता पानी है तो कार्या तो करना ही पड़ेगा Hello everyone, study is मैं आपका स्वागत है और मैं हूँ आपका दोस्त आपका एजुकेटर अमन सर्मा और बापस आगया हूँ दाहिंदू की खबरों के साथ आज जेट है नवेंबर 10, 2018 और डे है साटड़े निउस्पेपर स्टार्ट करने से पहले आप सबके लिए एक सवाल और आज का सवाल कल के निउस्पेपर से लिंक करता है आपको बताना है इनमें से कौन सी स्टेटमेंट नालसा के बारे में करेक्ट है नाशनल लीगल सर्विसर अथॉरिटी के बारे में इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है पहली स्टेटमेंट है कि नालसा is headed by a retired chief judges of India दूसरी स्टेटमेंट है कि नालसा एक statutory body है और चलिए शुरुवात करते हैं आज के दा हिंदु से, पर आज पेज़ नंबर वन से नहीं पेज़ नंबर 18 से शुरुवात करूंगा, तो कि बहुत सारे यहां पे वीवर्स ऐसे हैं, जो शुरू में वीडियो देखते हैं, और page number 18 तक नहीं बहुच पाते और वो महत्वर नहीं समझ पाते हैं कि page number 18 कितना ज़्यादा जरूरी है exam point of view से तो start करते हैं page number 18 से पहली ख़बर मिलती है don't compare air pollution to smoking say experts आपने भी media reports में कुछ ऐसी चीजें सुनी होंगी कि अगर आप एक cracker burn करते हैं तो वह equivalent है कि आपने 100 cigarettes smoke कर ली या इस तरगी की बाते भी होती रहती है कि हमारी जो air है वो इतनी ज़्यादा polluted हो चुकी है कि कोई व्यक्ति अगर smoke भी नहीं करता है तो भी उसके उपर जो effect है वो उतना ही है जितना कोई व्यक्ति अगर smoke कर रहा है कितनी smoking कर रहा है तो यहाँ पर smoking को air pollution की equivalent करके देखा जाता है दोनों का ही comparative analysis किया जाता है air pollution को बार बार smoking के साथ link करके लोगों को समझाया जाता है देखो यह जो समझाने की प्रक्रिया है सही प्रक्रिया नहीं है ऐसा कहना है यहाँ पर anti tobacco activist का और यहाँ पर जो exports है उनका भी यहीं मानना है कि आप air pollution को smoking से compare कर रहे हो और जो लोग smoking कर रहे हैं उनको एक बहाना दे रहे हो यह कहने का कि बाहर हवा में तो पहले ही इतनी जादा smoke का धुआ है जो की लोग ले रहे हैं और हम अगर थोड़ी से smoking कर लेंगे तो उससे क्या effect होगा तो यहाँ पर चीजों को जो समझाय जा रहा है उनका आप कहसकते हो मकसद अच्छा है पर जो समझाने का जो तरीका है वो सही नहीं है ऐसा कहना है यहाँ पर exports का exports ने कहना है कि यहाँ पर जो smokers हैं उनको हची सही लगने लगी है वो smoking quit नहीं करना चाते smoking नहीं छोड़ना चाते और उनको एक तरीके का बहाना भी मिल गया है पर उनको एक चीज समझनी पड़ेगी कि जो health consequences है smoking के वो thousands times जादा खतरनाक है air pollution के hazardous effect से यहाँ पर बताय जा रहा है कि जो air pollution के जो main ingredients होते हैं वो होता है हमारा carbon monoxide, carbon dioxide, nitrogen oxide यहाँ पर कुछ मात्रा में ozone भी होती है volatile organic compounds होते हैं PM2.5, PM10, benzene, toline, xylene अब जितने भी important components के नाम लेना चाहो उतने नाम ले सकते हो यहाँ पर जब कोई व्यक्ति smoke करता है यह सारे के सारे components तो उसकी body के अंदर जाते ही हैं इसके साथ 7,000 toxic chemicals भी जाते हैं 7,000 toxic chemicals can you imagine इतने सारे toxic chemicals साथ में जा रहे हैं और आप किस तरीके से compare कर रहे हो smoking को air pollution से यहाँ पर एक और चीज़ यह है कि अगर कोई व्यक्ति air pollution और smoking को compare कर रहा है तो उसे यह समझना पड़ेगा कि जो वो air breathe करता है उससे 200 times जादा खतरनाक होते है कोई व्यक्ति अगर smoke करता है और अगर कोई व्यक्ति smoke करता है उसको particulate matter 200 times जादा उसकी body के अंदर जाता है और यहाँ पर अगर कोई smoker किसी room के अंदर present है तो उसकी breathe की वजह से भी और वो अगर smoking कर रहा है उस वजह से भी यहाँ पर जो indoor pollution होता है वो outdoor pollution से जादा हो जाता है बढ़ जाता है इन सब चीज़ों को भी आपको समझना पड़ेगा तो यहाँ जो philosophy है समझाने की वो गलत है तो इस जो article है इसका आप इस्तमाल करोगे essay में इस्तमाल करोगे air pollution में इस्तमाल करोगे यहाँ पर जो anti-tubank campaign से related अगर कोई issue आता है उससे यहाँ पर यहाँ पर anti-smoking से related कोई article आता है उसके अंदर आप इस्तमाल करोगे इस article का इसी के साथ page number 18 पर ही आप पर एक को report मिलती है news का नाम है most child death due to pneumonia in India यहाँ पर हमारे सामने आई है report report का नाम है pneumonia and diarrhea progress report इस report को निकाला है यहाँ पर international vaccine assess center ने यहाँ पर जो report है यह basically 2016 वाले data के साथ बनाई गही है और उस data के हिसाब से बता गया है कि जितनी भी countries हैं जो इस report के अंदर थी इन number यहाँ पर 15 countries के एक data लिया गया जिसमें जो वो 15 countries हैं वो वो country हैं जो 70% जो pneumonia और diarrhea के जो cases होते हैं वो इन 15 country के अंदर आप लोगों को मिल जाएंगे यहाँ पर बताया गया कि globally pneumonia diarrhea से मरने वाला जो बच्चे हैं हर चार बच्चों में से एक बच्चा जो मरता है वो pneumonia diarrhea की वजह से मरता है यहाँ पर under 5 age वाले बच्चों के बारे में बात की जा रही है 2016 वाला यहाँ पर data है यह चीज भी आपको याद रखनी है imported यह report इसलिए हो गई है क्योंकि आने वाला है world pneumonia day November 12 को और उससे पहले इस report को publish कर दिया गया है कि जो countries हैं वो आईना सामने रख ले देखें कि उन्होंने क्यों कार रहे हैं जो diarrhea diarrhea और pneumonia की cases उने कम करने के लिए जो करने की कोशिश करी है वो शफल हो पाई है या नहीं यहाँ पे 10 बड़े बड़े की indicators जो कि यहाँ पे WHO ने suggest किये थे उनके basis पे सारे के सारी analysis की गई है 10 बड़े की indicators यहाँ पे WHO ने suggest किये थे जिनकी मदद से जो United Nations Sustainable Development Goals है जो कि target कर रहे हैं कि हम लोगों को reduce करना है under 5 mortality to at least as low as 25 per thousand life births by 2030 वो कम हो सके अब यहाँ पे वो 10 की interventions या indicators क्या थे यहाँ पे हैं वो जैसे breast feeding, vaccination, assess to care, use of antibiotics, oral rehydration solution जिसे हम लोग ORS के नाम से जानते हैं zinc supplements जिसकी मदद से बहुत सारी जो harmful effect है उनको protect करने की यहाँ पे कोशिश की जाती है prevent, pretend and treatment of diarrhea and pneumonia तो यह जो सारे के सारे 10 बड़े indications थे, 10 बड़े बड़े interventions थे उनके basis पे यहाँ पे report सामने हैं और उसने बताया कि इन 15 country में यहाँ पे इंडिया ने फिर से सबसे खराब परदर्शन किया है और top किया है इंडिया continues to have the highest burden of pneumonia and diarrhea cases in the world पूरे दुनिया में सबसे ज़्यादा number of diarrhea और pneumonia के जो cases हैं वो इंडिया के अंदर आपको मिल जाएंगे डायर्या की वज़े से यहाँ पे जो death है वो है 158,176 वो है 1,002,008,13 और pneumonia के वज़े से जो death cases हैं इंडिया के अंदर वो है 158,176 यहाँ पे 2016 की बात की जा रही है तो यहाँ पे जो pneumonia और diarrhea से related एक report हमरे सामने आई है और वो बता रही है कि क्या हम लोगों ने improvement करी है देखो अगर पिछले बाले data से आप देखोगे तो हाँ हम लोगों ने improvement करी है बट फिर भी बाकी country के हिसाब से हमारे यह number of cases हैं वो जादा है उसका reason हमारी population भी है एक बहुत बड़ा reason यहाँ पर देखोगे इंडिया में जो progress है वो अच्छी तरीके से implement हुई है हम लोग हमारे health sector के उपर अच्छी तरीके से ध्यान दे रहे हैं यहाँ पर आप देखोगे जो vaccination होती है उसका coverage धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है जैसे हमारा इंद्रधनुष mission है उसके अंदर भी vaccination को involve किया गया है diarrhea की तो फिर उसका जो implementation है वो देखा गया है यहाँ पर grass root level पे और जैसे आप देखोगे जो hemophilius influenza type B vaccine होती है उसका भी जो area है वो हमें बढ़ता हुआ नजर आया है 2017 के अंदर introduced क्या गया था pneumonical conjugate vaccine जो की अभी सिर्फ 6 states के अंदर है और 6 states में आप देखोगे जो cases है pneumonia के वो कम होते हुए नजर आये हैं तो यह जो particular type of vaccine है इसको बहुत ही जल्द हमें बाकी सारे region के अंदर भी implement करना है इसी के नीचे आप एक और खबर मिलती है इंडोनेशिया तोराजा tribe live among the dead यहाँ पे एक tribe की बात हो रही है और यह tribe important इसलिए हो जाती है कि इंडियनेशिया के अंदर बहुत सरे tourist ऐसे हैं जो particular tribe का living standard किस तरीके से रहते हैं किस तरीके से वहाँ पर बरियल activity होती है अगर उनकों से rights perform किये जाते हैं उसको देखने के लिए जाते हैं तो tourist destination बन चुकी है यह particular tribe इस tribe का नाम है तोराजा tribe कभी कबाद tribe के नाम पूछ लिए जाते है examination में तो आपको याद होना चाहिए कि तोराजा tribe link करती है इंडोनेशिया से अब यहाँ पर यह जो tribe है इसका लिखाना भी जाता है पानी या ड्रिक्स भी दिये जाते हैं और उसी तरीके से विएक किया जाता है जैसे वो व्यक्ति बिमार हो और उसके बाद उसको कुछ महीनों बाद उसे बरी किया जाता है तो यह particular rights है जो perform किया जाता है इस tribe के अंदर और पहले तो यहाँ पे tea leaves और death rituals है उनको पूरी किपरी दुनिया के सामें showcase करके tourist को attract करने की भी कोशिश कर रही है और बाली के अंदर बहुत सरे tourist जैसे हैं जो जाते हैं और especially इस tribe को देखने भी जाते हैं ठीक है नाम्या दखना तो राजा tribe important है इसी के साथ आपको एक और news मिलती है देको हम लोग बात क जमाना है यहाँ पर industrial revolution 4.0 चालू हो चुकी है और news है virtual news presenters who to work tirelessly यहाँ पर पहले इपने आपने सबसे पहली चीज सामने आ गई है जहाँ पर news anchor है जो कि artificial intelligence की मदद से यहाँ पर Chinese और English में news present कर रहे हैं वैसे के लिए एक robot है जो जिसके अंदर जो सारी के सारी wordings है script है वो save ह हो जाती है और उसके बाद वो सारी के सारी चीज है camera के सामने बोल देता है recording हो जाती है और publish हो जाती है तो China unveils first world's AI anchor artificial intelligence से चलने वाला एक anchor और इसको basically जिन्जुआ की एक news agency है उसकी यहाँ पर जो news है उसके अंदर present करता हुआ देखा आप picture अपनी screen पे भी देख सकते हो तो पेज नमबर 18 की news यहाँ पर समाख तो आज आओ पेज नमबर 1 पर यहाँ पर आपको ख़बर मिलती है श्रिसेना डिजॉल्प श्रिलंका पार्लियमेंट पोल सान जैनुरी 5 श्रिलंका के अंदर जो political इस्ति थी है वो बहुत जादा गरवड हो चुकी है वहाँ पर president और ज constitutional provisions को तोड़ा जा चुका है यहाँ पर फिर से activist और जो political analysis है वो सामने आये हैं और अपनी अपनी बात के सामने रख रहे हैं कि constitution के हिसाब से कौन सही है और कौन गलत है पहले आपको तोड़ा background देता हूँ हुआ कह था देखो जो president मित्री पाल सी शेना ने है उन्होंने उस स प्राइम मिनिस्टर रनिल विकरम सिंगे को उनके पत से हटा दिया और within 24 hours ही former president of Sri Lanka महिंदर राजय पक्षे को चुन लिया as the new prime minister अब देखो कोई नया prime minister आया है तो उसे parliament के अंदर तो majority अपनी proof करनी ही पड़ेगी यहाँ पे आप देखोगे शिलंका का जो parliament है वो 225 member वाल के पास होने चाहिए पर उतने members नहीं है यहाँ पर जो अभी जो currently यहाँ प्राइम मिनिस्टर चुने गए हैं महिंदर राजय पक्षे के पास और इस वज़े से बहुत बड़ी news सामने अगई थी क्या parliament के अंदर महिंदर राजय पक्षे अपनी majority proof कर पाएंगे यहाँ पे क मैंने आपके साथ एक ओर new discussion मिली थी कि जो speaker है parliament के उन्होंने कह दिया था कि मैं इन जो प्राइम मिनिस्टर हैं महिंदर राजय पक्षे इनको प्राइम मिनिस्टर नहीं मानता क्योंकि अभी था कि उन्होंने majority proof नहीं करी है और उन्होंने president को यह भी request करी थी कि आप constitution के provision के आप से चलो और यहां पे जब रजेल विकरम सिंग है majority enjoy कर रहे थे आपको उनको पत्से नहीं हटाना चाहिए था और आपने constitution का भी violation किया है यह सारी सिस्टिदियों के बाद यहां पे जो president है मित्री पाल स्री सेना उन्होंने parliament को dissolve कर दिया अब parliament को dissolve कर दिया तो फिर से क्य होगा नए elections होंगे क्योंकि उन्हें पता था कि जो उनकी जो इस तरीके की side है जिस side को वो support कर रहे हैं वो parliament के अंदर अपनी majority proof नहीं कर पाएंगे अब यहां पे नए elections की date announce की गई है January 5 अब बड़ी जो news हमारे सामने यह आई है कि आप देखोगे कि according to the 19th amendment to Sri Lanka's constitution शिलंका क constitution का जो 19th amendment है उसके हिसाब से जो president के पास कोई भी power नहीं है कि वो parliament को dissolve कर सके within four and a half year of its convening तो जब parliament के अंदर जो नए लोग आए उनके साड़े चार साल तक यहां पे president dissolve नहीं कर सकता parliament को और अगर उसे करना भी है तो उससे पहले two third of the members को यहां पे request करनी पड़ेगी president को और उसके बाद वो dissolve कर सकते हैं यह नहीं किया गया तो यहां पे political activist का यह कहना है कि यहां पे constitution का violation किया गया है 19th amendment का violation किया गया है पर यहां पे शिलंका के president की side जो लोग है जो उस side के जो constitutional analyst है उनका यह कहना है कि जो article thirty three two है of the shilanka's constitution वो power देता है president को कि वो summon कर सके है पर रोख क कर सकते हैं parliament को और उस power के तहत यहां पे जो parliament है उसे dissolve किया गया है अब बहुत ही खतरना के इस्तिती मनती निजर आ रही है हमें शिलंका के अंदर और यह development है कि किस तरफ जाएगी अभी तक कोई भी जो आमने जो रास्ता है वो साफ होता हुआ नहीं निजर आ रहा है तो इ हमने देखा था पिसे दिनों जब governing body की meeting हुई कोई भी मुद्दा सामने नहीं आया कोई भी बड़े decision सामने नहीं आया बलकि यहां पे जो चीज़ सामने आई वो यह है कि सरकार चाती है कि RBI जो बहुत सारी चीज़ें कर रही है banks के ओपर जैसे MPA के वज़े से जो बहुत स सरकार कह रही थी कि RBI जो profit कमाती है वो as a dividend जादा तर सरकार के पास चाहे पर RBI क्या कर रही है पिछले दो साल में RBI ने यह किया है कि जो profit आता है उसमें से maximum जो पैसा होता है RBI अपने ही contingency fund के अंदर डाल देती है पर यहां पे सरकार कह रही थी कि as a owner of the RBI वो पैसा as a profit हम लोग को मिलना चाहिए और RBI को contingency fund की जरूरत क्या है जब हम RBI के ऊपर बैटे हैं और RBI का सीधा सीधा यह कहना था कि अगर कोई problem आ जाती है उसके लिए RBI के पास emergency reserves होना भी जरूरी है यहां पे उन दिनों आपने देखा होगा RBI के deputy governor Viral अचारे जी ने इस चीज को बोल potential इस्थिती है वो turmoil वाली situation में आ जाएगी गरबड़ा जाएगी उसी से related कुछ media reports में यह आया था कि सरकार चाहती है कि RBI उसको 3.6 lakh crore rupees दे यहां पे कुछ 1 lakh crore rupees की भी बात कर रहे थे अब उन सारी जो media reports थे उनको दन किनार करते हुए यहां पे economic affairs secretary सुवाश ला है कि हम लोगों को ऐसे किसी भी पैसो ज़रत नहीं है हम सिर्फ चाहते हैं कि RBI और government के बीच में जो यहां पे पैसो का जो आदान प्रदान होता है जो profit का give and take होता है वो किसी law के द्वारा ही हो यहां पे कुछ चीजों को सामने रखा जाए और यहां पे कुछ appropriate economic capital framework बना किया गया है तो basically चीज यही है कि proposal दिया जाए कि central bank किस तरीके से transfer करे अपना surplus अपना profit यहां पे government agencies को यहां पे हमार economic affairs secretary ने एक चीज को भी सामने रखा कि सरकार बिलकुल शशक्त है कि जो हमारा fiscal deficit का जो target है इस साल 3.3% का हम उसे achieve करेंगे और यहां पे सरकार ने बोलाए क कि हमने जो market बोला ही होती है उसको भी 70,000 करोर रूपीज से कम किया है तो हम लोगों को अभी RBI के पैसों की ज़रूरत नहीं है पर हम यहां पे चाते हैं कि RBI के अंदर कोई framework हो कुछ particular rules of guidelines के ओपर काम हो कि किस तरीके से जो पैसे है जो profit है उनको as a dividend के रूप में सरकार के पास transfer किया जाए और कितना पैसा यहां पे उन contingency fund के अंदर या reserve fund के अंदर RBI रख सकती है तो यह news थी तो चलिए आगे बढ़ते हैं बढ़ते हैं बढ़ते हैं नमबर 5 की तरफ nation वाला page है यहां पे आपको ख़बर मिलती है आर्मी fire power get booster shot देखो 1980s में आखरी बारी हम पर अच्छी ख़बर यह है कि अब पहला artillery gun system इस तीन देशक बाद हमाई देश के अंदर आ गया है और उनको finally test भी कर लिया गया है देवलली field firing range महराश्टर के अंदर यहां पे हम लोगों ने तीन important चीजों को induct किया है पहला है यहां पे M777 ultra light hobbits यह है United States का जो हमारे देश में लिया गया है इसके साथ है के 9 वर्जर टी self propelled artillery gun जिसको हमने South Korea से लिया है और आखिर में यहां पर हमारे पास कुछ एक और वहिकल है जिनको हम लोगों ने हमारी आर्मी के साथ induct किया है सबसे पहले यहां पे कुछ बात कर लेते हैं M777 ultra light hobbitser के बारे में तो basically यह 155 mm की 339 caliber towered artillery gun है जिसको बनाया गया titanium और aluminium alloy की मदद से इसकी जो range है वो 24-30 km के आजपास की है depending on the ammunition used कि इस particular vehicle के अंदर आप कुछ सा ammunition का इस्तमाल करते हैं यह यह जो particular gun है जो की weight करती है 4 tons की उसको carry कर सकता है ट्रांसपोर्ट कर सकता है helicopters के थूरू और उसको हम लोग इसके अंद कर सकते हैं देखो November 2016 के अंदर क्या हुआ था इंडिया ने 737 million dollar की एक deal sign करे थी United States के साथ कि हमें 145 hobbits चाहिए और उन 145 में से 20 तो हम लोग इंपोर्ट करेंगे बागी सब इंडिया के अंदर ही manufacture किये जाएंगे यहाँ पे 1980s में आखरी बार artillery gun को इंडिया नार्मी के इसके साथ साथ जो के नाइन वजरे टी गन है वो 155 mm 52 calibrated self-properated artillery gun है जिसकी maximum range है 40 km की बेसिकली यह वाली जो गन है के नाइन वजरे टी गन इसका जाहतर इस्तमाल डेजर्ट वाली कंडिशन के लिए ही किया जाएगा और डेजर्ट वाली कंडिशन के लिए ही इसे अधर ही बनाई जाएंगी इसके साथ artillery tractors को भी लिया गया है विकल्स को लिया गया है जो कि 6 x 6 field artillery tractor है जिनको अशोक लेलान ने डबल अप किया है जो कि replace कर देंगी हमारा एजिक फ्रीट टाटरा artillery gun towering vehicle आपने देंगी इसकी basically हमारी जो इंडियन आर्मी है उसके एक field artillery rationalization plan जो कि 1999 के अंदर आया था जिसके अंदर यह था कि हम लोग 3000 से जादा gun और various type of 220 artillery regiments को हम लोग इंपोर्ट करेंगे आपने देश में बनाएंगे उसको जो process है वो धिरे धिरे चालू हो गया है पर मैं आपको बता दूँ यह जो process है यह बहुत ज़्यादा slow है जिस तरीके से बाकी सारे देश बहुत सारी important important new technological armies और जो guns है अपने देश के अंदर इंड़क्ट कर रहे है उसके इसाब से हम लोग बहुत ज़्यादा slow speed में है इसी के नीचे आपको एक और ख़बर मिलती है इंडिया to export sugar to China तो आपको पता होगा कि इंडिया के अंदर जो sugar production है वो बहु and 18 के अंदर और हम लोग दुनिया में सबसे बड़े producer है sugar के यहाँ पर हमाई देश की आप लोगे इंटर्नल जो requirement है वो है 25 million tons की और जो बाकी जो sugar है वो export किया जाता है और काफी हद तक वो waste भी हो रहा था कोई इतनी ज़्यादा हमारा export नहीं हो रहा था इसी वज़े से हम करें जिसका इस्तमाल यहाँ पर renewable energy के अंदर किया जाएगा बट यहाँ पर एक अच्छी खबर यह है कि sugar mills को boost up करने के लिए उनके जो surplus stocks हैं उनके उनका profit ज्यादा बढ़ाने के लिए यहाँ पर raw sugar को export करेंगे हम लोग चाइना को early 2019 से और यहाँ पर चाइना के साथ साथ इंडोनेशा और मलेशिया के साथ भी जो export है वो हमारी 2019 के mid के आसपास चालू हो जाएंगे तो चाइना के साथ तो confirmation आ गया है पर इंडोनेशा और मलेशिया के साथ जो बातचीत है वो अभी भी चालू है यहाँ पर पहला contract मिला है 50,000 tons of sugar का जो कि चाइना ने यहाँ पर हम लोग को इस तरहा contact दिया है कि हम लोग 50,000 tons of sugar चाइना को export करेंगे तो raw sugar को हम लोग export करेंगे और अभी तक हम लोग सिर्फ और सिर्फ जो non बास्मती जो rice होती है उसे export करते थे चाइना को अब यहाँ पर हम लोग raw sugar भी export करेंगे तो चाइना के साथ हमारा trade deficit चलता है जो कि 60 billion dollar का है वो भी कम हो जाएगा अगर हम लोग sugar को यहाँ पर export करेंगे चाइना को तो important खबर है कि हम लोग अब raw sugar को भी export करने वाले हैं तो इसी के नीचे आपको खबर मिलती है no double your party bar if there was no trial जहाँ पर बात हो रही है article 20 की हमारा Indian constitution के article 20 की अपनी अपनी language में article 20 comment box में drop करना copy paste मत करना जो आप समझे हो उसको नीचे लिखना article 20 बेसिकली तीन बड़े-बड़े clauses से deal करता है पहला clause है ex post facto criminal legislation वाला दूसरा है double your party और तीसरा है self-incriminating evidence से link करते हुए हम लोग बात करेंगे article 22 के बारे में जो के deal करता है double your party से double your party का मतलब यह होता है कि किसी भी crime के लिए कि किसी भी व्यक्ति को दो बार सजा नहीं मिल सकती है किसी को दो बार सजा नहीं दी जाएगी उसी से related यहाँ पर article आया है article 22 कहता है it mandates that a person cannot be prosecuted or punished twice for the same offense एक ही offense के लिए दो बार किसी भी व्यक्ति को punishment नहीं दी जा सकती है बट यहाँ पर जो case है वो थोड़ा सा अलग है किसी जज ने किसी को सजा सुनाई और वो जो सजा है वो उसे गलत सुना दी ठीक है गलत यहाँ पर सजा सुना दी थोड़ी सी कम सजा सुना दी तो क्या वो जज उस particular सजा को repeat कर सकता है बढ़ा सकता है अगली बार तो यह एक बड़ा सवाल था तो यहाँ पर इस सब चीजो को एक जजमेंट है 2015 वाला जजमेंट है उससे डील करते हुए यह खबर थी और फाइनली जो न्यूज हमारे सामने आई है वो यह है कि यहाँ पर अगर कोई भी गलती हो जाती है तो उसको correct करने के लिए जो सजा है उसको फिर से सुनाया जा सकता है अपनी गलती को correct करने के लिए ओके और यह article 22 के अंदर double jeopardy का part नहीं होगा ऐसा यहाँ पर कह दिया एक judgment ने जो कि base है on the appeal of filed by the state of miserum against the order passed by the Guwahati High Court in August 2015 तो ऑगस्ट 2015 में इसने क्या था uphold किया था special court का decision जिसने decline कर दिया था मना कर दिया था कि हम लोग second charge sheet को यह फिर से entertain नहीं करेंगे जो corruption charges है उनको फ तो यहाँ पर यह article था तो इसी के साथ आपको news मिलती है new team of wildlife experts to probe killing of tigress abni तो tigress abni को महराष्ट के forest department द्वारा यहाँ पर माला गया क्योंकि जो tigress abni थी उन्हें as a man eater declare कर दिया था उसने 13 लोगों की जान ले ली थी जब भी किसी tiger को tigress को यहाँ पर man eater declare कर दिया जाता है तो यहाँ पर authorities को एक right मिल जाता है कि वो उसे मार सकते हैं और उनके उपर कोई भी criminal activities वारा law नहीं चलेगा under the wildlife protection act of 1972 पर उन सब चीजों के बाद यहाँ पर सवाल खड़े हो गए जब union minister मेनिका गांजी जो की एक animal activist है उन्होंने बहुत बड़े बड़े सवाल खड़े कर द उन सब सवालों के बीट में यहाँ पर national tiger conservation authority ने three member committee को constitute करने का फैसला कर लिया है जो कि investigate करेंगे प्रोब करेंगे चीजों को देखेंगे और सरकार को explain भी करेंगे कि क्या एस्थिती थी क्या circumstances थी जिनके अंदर यहाँ पर tiger सबनी को मारा गया यहाँ पर आप एक और चीज एंटी सीए के बारे में national tiger conservation authority के बारे में December 2005 में national tiger conservation authority को establish किया गया on the recommendation of tiger task force tiger task force को यहाँ पर हमारे prime minister ने establish किया था उस समय project tiger की देख देख रखने के लिए यादख ना national tiger conservation authority है वो एक statutory body है work करती है under the wildlife protection act of 1972 तो को wildlife protection act जो है उसके अंदर 2006 के अंदर एक amendment लाए गया था और उस amendment के अंदर establish किया गया NTCA को जो NTCA के जो chairman होते हैं वो होते हैं हमारे minister of environment and forest और आज की रेट में तो minister of environment and forest and climate change हो चुके हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो बढ़ते हैं पेज नुबर 8 की तरफ news वाला पेज है आपको ख़बर मिलती है not in direct talk with Taliban says ministry of external affairs तो यहां पे जो Moscow format वाली जो meeting है जो कि चल रही है जहां पे तालिवानी group के साथ 12 countries को invitation दिया मैं कल मैंने आपके discussion मिलिया था कि इंडिया का जो stand है जो foreign policy है उसको कही ना कहीं change करते हुए पर इंडिया ने अपने दो diplomats को यहां पे भेजा Moscow format के अंदर बात चीत करने के लिए पर इंडिया ने एक चीज को साफ कर दिया था कि यह जो talk होगी यह एक non-formal talk होगी मतलब इंडिया उस तरीके से बातचीत नहीं करेगा और इंडिया ने इस चीज़ को भी साफ कर दिया था कि हम लोग कोई भी डिरेक्ट टॉप नहीं करेंगे तालिबानी एडिटर्स के साथ यहाँ पर इंडियन गवर्मेंट है उसके उपर बहुत सारी सवाल खड़े कर दिये थे अपोजीशन ने कि आपनी जो पॉलिसी हैं उनको क्यों बदला कि आप लोग अफगानिस्तान की सरकार के साथ नहीं हो तो इस तरीके के बहुत सारे जो क्वेश्चन्स हैं वो सामने आ थे उनको क्लैरिफाइ करते हुए यहाँ पे मिनिस्ट्र अफेर्स ने अपनी एक स्टेट्मेंट निकाली जिसमें बोला कि यह जो टॉक हो रही है इंडिया के तरफ से वेक नॉन ओफीशियल टॉक है एक नॉन फॉर्मल टॉक है और इंडिया ने पहले भी यहाँ पे इंडिया ने इस चीज़ को भी साफ कर दिया कि अगर हम लोग मॉस्को फॉर्मेट के अंदर जा रहे हैं अपने डिप्लोमेट्स भेज रहे हैं तो वो भी कोई डिरेक्ट टॉक नहीं करेंगे तालिबानी लीडर्स के साथ और यहाँ पे इंडिया के जो पॉलिसी है वो व पेजे हैं ऐसा भी कल रिपोर्ट में इंडियान गवर्मेंट ने भोला था तो अब इस सब चीजों को साफ कर दिया है इसी के नीचे आपको एक और खपर मिलती है मुदी टू अटेंड शुलीज स्वेरिंग इन सरमनी तो यहाँ पर मैंने आपको बता है था कि माडीव के अंदर जो प्रिजेंशल इलेक्शन है उसके अंदर इबराहिम सोह जीत गए है और उनकी जो स्वेरिंग इन सरेमनी होगी वो होगी नवेंबर 17 को जिसको अंदर एक तरीके से आपके सकते हो इंविटेशन बेजाता है उन्होंने हमारे प्रामिस्ट नरेंदर मुदी जी को कि आप आओ as a guest और हमारी स्वेरिंग इन सरेमनी में participate करो उसको observe करो और हमारे प्रामिस्ट नरेंदर मुदी जी ने उस चीज को accept कर लिया है और वो नवेंबर 17 को जाने वाले हैं यहाँ पे मालडीव्स इंपोरेंट चीज यह हैं इंडिया का यह कहना है कि यह जो चीजे ह हैं जो हम लोग जा रहे हैं वहाँ पे वह हमारी नेबर हुट फॉर्स्ट पॉलिसी का एक पार्ट है क्योंकि इंडिया चाहता है आप उन्हें नेवर्स के साथ अच्छी तरीके से closely work करना तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो बढ़ते हैं पे नमबर 10 की तरफ वर्ल्ड वाल प्याले देश लोगों को एसाइलम दीया जाते हैं जो किसी और देश में वो ओलन सफर कर रहे होते हैं या और भी कोई condition सफर कर रहे होते है उन्हें अपनी जिन्दगी कर खतरा होता है पर यहां पे डोनाल ट्रॉम्प सरकार ने इस बड़ा फैसला लिया है कि यूएस के अ एल सेलवरड़ हो या हेरड़ोस हो उनके अंदर से बहुत सारे लोग हैं जो कि मेक्सिको के अंदर आके कारवन बना लिया हूने बहुत यहां पे हजारियों की ददाद में लोग हैं जो कि पैदल चलते हुए यूएस बॉर्डर तक आये जा रहे हैं और जबरदस्ति यहां प लोग पॉवर्टी वाली कंडिशन में जी रहे हैं इसलिए वो लोग यहां पे अपनी देश को छोड़कर किसी और देश में जाकर बसने की कोशिश कर रहे हैं नियुटेड इस समय भी फैसला लिया था कि हम लोग अपनी आर्मी को भेजेंगे बॉर्डर पे और लोगों को अलाओ नहीं करेंगे युएस के अंदर एंटर होना बट फाइनली उन सब चीजों को और जड़ा टाइट करते हुए युएस ने फैसला लिया है कि यहां पर जो आजालम के जो रूल्स होते हैं उनको और भी जड़ा टाइट किया जाएगा याद रखना 1951 के जो इसके उनको भी पालन करना पड़ेगा जैसे युएस कह सकता है कि उनको ग्रीन कार्ड नहीं मिलेगा पर वो लोग आके कुछ दिनों के लिए रह सकते हैं तो को एक चीज और है युएस तब तक डिपोर्ट नहीं कर सकता किसी और कंट्री में जब तक उस कंट्री के साथ य युएस का अग्रिमेंट यहां पर मेक्सिको के साथ तो है पर जैसे जो अमेरिकन जो कंट्री हैं उनके साथ युएस का कोई भी अग्रिमेंट नहीं है इन सब चीजों से रिलेट करती हुए तो एक स्थिति है वो थोड़ी गरबड वाली भी यहां पर हम लोग को नजर जाद रखना यहां पर जो कुश्चन मन सकता है वो यह है कि इंडिया पार्ट नहीं है 1951 के रिफ्यूजी कन्वेंशन का इस चीज को पिछले साल बहुत ज़्यादा हाइलाइट किया गया था रोहिंग्या इशूस के टाइम पर तो इस चीजों को आप लोग रिलेट कर ले आई है जो लोन ग्रोथ है कमर्शल बैंक्स की वो बढ़ती नज़र आई है पिछले पांस साल में पहली बार जो ग्राफ्स है वो आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो देखो जो एयर अन एयर क्रेडिट ग्रोथ है ऑक्टूबर 26 2018 को वो 14.6% थे एयर अन एयर ग्रोथ की ह हम लोग बात कर रहे हैं मतला पिछले साल से इस साल किती जादा ग्रोथ में बैरियेशन आया है इससे पहले 2013 के अंदर जो क्रेडिट ग्रोथ थी वो 16.6% थी यहाँ पर दिख सकते जो क्रेडिट ग्रोथ है वो ब्रॉड बेस्ट रही है यहाँ पर जो लोन डिमांड है वो प्रिसिल का इंफर इंडेक्स उसके अंदर भी सेम बात की गई थी जो किस रिपोर्ट ने यहाँ पर प्रेजेंट करी है एक चीज और याद रखना यहाँ पर एक और चीज बताई है कि जिस तरहीके से दो कॉन्जेक्योटिव ली यहाँ पर जो रेट्स हैं वो बढ़ते उसके बाद जो अब जो रिसेंटली हुई थी उसके अंदर जैसा था वैसा ही रखा गया चेंज नहीं किया गया पर यहाँ पर चैनिबरेटेट टाइटनिंग को अनौंस किया गया गी यहाँ पर एक्सपेक्टेशन यह है कि हम लोग प्रेजेक्योटिव नीचे तो नहीं क होते हैं जिसे हम लोग MCLR के नाम से जानते हैं उनको भी बढ़ा दिया था benchmark एक से 55 basis point से March 1st को तो इस सारी की सारी चीजों को जहान में रखते हुए हम लोग कह सकते हैं कि जो growth है वो अच्छी होने वाली है इसी के नीचे आपके एक और ख़बर मिलती है easing sabotage has not led to cut in coastal shipping rates यहाँ पर बात हो रही है cabbage की अब यह cabbage होती क्या है देखो जो हमारी देश की जो internal shipping industries होती है जो internal shipping का अधान प्रदान होता है एक port से हमाई देश में दूसरे port के कोई समान जाता है उसको हम लोग cabbage के अंदर लेते हैं जो में 21 को यहाँ पे कुछ जो cabbage के जो लॉज है री स्ट्रक्चर किया गया था पहले क्या होता है जो foreign registered vehicles होते थे उनको allow नहीं किया जाता था कि वो हमारे देश में ही empty यहाँ पे vessels हो या भरे हुए यहाँ पे vessels हो उनको ले जाकर एक port से दूसरे port में transfer कर सकें खीक है जो foreign vehicles थो उनको register नहीं किया जाता था पर में 21st 2018 को इस चीज़ को announce किया गया और यहाँ पे relaxation provide की गई कि यहाँ पे जो foreign registered vehicles है वो भी हमारे देश की जो internal shipping industry है उसके अंदर participate कर सकते हैं सरकार ने उस समय बोला था कि इसका बहुत ज़्यदा फाइदा होने वाला है और भी बहुत सरी चीज़ें बोली थी कि यहाँ पे relaxation के बाद government का जो move था जो shipping के जो rates है वो हमें कम होते हुए नजर आएंगे क्योंकि सरकार का माना था कि अगर foreign industries के जो लोग हैं वो यहाँ पे participate करेंगे इंडियन की shipping industry के अंदर तो यहाँ पर competition बढ़ेगा और जो competition बढ़ता है तो जो rates है वो कम हो जाते हैं पर यहाँ पे Indian National Ship Owners Association ने चीज़ों को साफ करते हुए बोला है dispute किया है यहाँ पे सरकार के जो claims हैं उनके साथ और बोला है जो logistic cost है जिसे कम करने की यहाँ पे कुशिश की जा रही थी वो नहीं कम हुई है यहाँ पे consumer तक कोई भी benefit नहीं पहुच पाया है और जो आप major major चीज़ें देखोगे उनमें कोई भी benefit होता हुआ हम लोगों को नहीं नजराया है INSA ने एक और बात की थी जो foreign vessels होते हैं उनके उपर GST भी apply नहीं होता तो इस चीज़ का नुकसान उपर से उनने कुछ particular time period के लिए wave off भी दिये गए है उन्होंने कुछ free services भी provide की गई है जिन्होंने कुछ भी यहाँ पर reduction नहीं किया है coastal shipping rates के अंदर इस सब चीजों को साफ करती है Indian National Shipowners Association ने देखते हैं इसके ओपर क्या development होती है सरकार इसका जवाब किस तरीके से देती है क्या कोई नई report सामने आती है या कुछ data हमारे सामने आते है आज के newspaper में बस इतनी ही cover थी कैसा लगा आपको मुझे बताना बिलकुल मत बूलना जाते जाते like का button दबा देना और अगर मेरी video आपको थोड़ी से वे help करनी है तो please video को share करके जात और लोगों में फिलाने की कोशिश करें आज की video का end करते हैं so thank you for having me here guys and have a good day ahead